रायपूर लोगसफा से कॉंगरेस का प्रत्याशी बनाय जाने पर विकास उपाध्याय ने बयान जारी कर कहा है कि रायपूर में कॉंगरेस की जीत सुनिश्चित करने के लिए हर कारेकरता अपने अपने बूत में जुड़ जाएं विकास उपाध्याय ने रायपूर लोगसफा से उम्मीदवार बनाय जाने के लिए पार्टी की अध्यक्ष मलिकार जुन खडगे सोनिया गांधी राहूल गांधी केसी वेनु गुपाल सचिन पाइलट एबं प्रतेश कॉंगरेस के सर्वोच निताओं के आभार व्यक्त करत हुए लोगसफा चुनाओं की लड़ाई को निर्णाय करार देते हुए रायपूर की स्थीर को कारेकरताओं की मेहनत के बल पर जीतने का दावा किया नमस्कार साथियों मैं सबसे पहले कॉंगरेस पार्टी का सिर्मची सोनिया गांधी जी का श्री मलीका अरुन खडगे जी का राहूल गांधी जी का रेनु गोपाल जी का सचिन पाइलेट जी का धनेवाद देना चाहता हूँ जिदोंने मुझको रायपूर राजधानी लो दख्ता के खिलाफ न्याई की लड़ाई में मुझको हिस्सेदार बनाकर रायपूर राजधानी के लोगसभा का टिकर दिया है मैं समझता हूँ कि मेरे जीवन का सबसे बड़ा उपाहार है मैं इसी कॉंग्रेस पार्टी से तीन बार विधान सभा का टिकिट और अब लोग बारा तारीक को रायपूर लोट रहा हूँ मैं अखिल भारती कॉंग्रेस कमिटी के सची होने के नाते असम कॉंग्रेस पार्टी के इंचार होने के नाते कल असम कॉंग्रेस पार्टी की CEC की बैठक है उस बैठक में सामिल होने दिली आया हूँ कल मिटिंग खत्म होने के बाद परतों में राइपूर लटूंगा हम सब लड़ेंगे बहुत महिनत करेंगे और चीतेंगे दूसरी महत्मुन बाद साथियों भारती जनता पार्टी और उनकी आईटी सेल के लोग जिस प्रकार से पुरे देश में अफवाओं को गरम करते हैं अफवाओं को फैलाते है भारती जनता पार्टी के कुछ नेताओं ने इस बात को कहा है और एक न्यूस ने चलाया है कि विकास उपाद्या की टिकेट वापिस करने गए हैं किसी को बोलेंगे भी तो कोई विश्वास नहीं करेगा इसी रायपूर राजजानी से मैं नेता बना हूँ यही रायपूर कि विलेंगे हराम जीतेंगे